नमस्कार मित्रों, फंडामेंटल इन्वेस्टर चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहां पे सिक्स weekly stocks के बारे में बात करने वाले छह stocks हैं जिन्होंने अच्छे खासे मूवमेंट पिछले वीक में भी दिए और इस वीक में भी ज़्यादा से ज़्यादा वॉल्यूम के साथ गेन करेंगे, ऐसी मेरी आशा है। पिछले वीक में जो मैंने weekly stocks दिए थे उनका फर्स्ट डे 35% गेन के साथ हुआ था, जो कि बहुत अच्छा था, एक एक्सट्रीमली अच्छा है। और यहाँ पे मुझे बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि सर जब आप ये रिकमेंडेशन देते हो तो उनमें कितने देर रुकना है। भाई साहब मैंने पहले भी Disclaimer दिया था, जब वीडियो मैंने चालू करा था, ये सीजन जो है weekly stocks को सीजन चालू किया था, तभी मैंने बोला था कि आपको 10%, 2%, 5% जितना भी मिल रहा है वो लेके निपट जाओ मार्केट से, क्योंकि ये वॉलेटिल स्टॉक से अप, अपसाइड डाउन साइड जाते रहते हैं, पर आपको 5 दिन के अंदर अंदर उनमें से एग्जिट लेना है। जैसे कि आप सोमवार में stockmarket खुलेगा, stockmarket खुलने के बाद वो शनिवार शुक्रवार में शुक्रवार में बंद हो जाएगा, आपको शुक्रवार के 3 बजे के अंदर अंदर उसमें से एग्जिट लेनी है। चाहे वो फिर 30% गेन हो, 20% गेन हो, 5% हो, फिर 2% हो, आपको उससे ज़्यादा वहाँ पे कंटिन्यू नहीं रखना है। एकदम बिल्कुल गलत है, क्योंकि मैंने ऐसे सिखाया भी नहीं किसी को कि भाई weekly stocks यार, मैं नाम ही सोचो ना, weekly stocks मतलब एक वीक का स्टॉक है वो, सो उसके बाद वो गेन नहीं करते, वो एक पीरियड होता है जब स्टॉक जंप पे जंप करता है एक टाइम में, सबका टाइम आता है ना, वैसे इनका टाइम आता है वो वीक में, वो जंप करते हैं, उसके बाद अपने आप वो नीचे आना शुरू हो जाता है, क्योंकि वॉल्यूम खत्म हो चुका होता है उसमें, ठीक है। सो मुझे ये लगता है कि आप ये वीडियो समझ जाएंगे और एक वीक में आपको इसमें एग्जिट लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक है, जहाँ पे आपको बहुत अच्छे अच्छे stocks ट्रेड करने को मिलेंगे। बहुत सारे लोग पूछते भी है कि भाई यार एक मंथ का, दो मंथ का ऐसे stocks बताओ। सो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई साहब, वहाँ पे जाइए, बहुत सारे stocks में डेली अपडेट देते रहता हूँ। अपने बी ए पैक जैसे जैसे कि one thousand percent, P G Electroplast fifteen hundred percent, ऐसे बहुत सारे रिटर्न जनरेट होते हैं, मल्टी बैगर शेयर्स भी डालते रहता हूँ। सो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेकआउट जरूर करना। अभी दोस्तों पहला स्टॉक है अपोलो पाइप्स, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा 4 आवर का मैंने चार्ट पैटर्न लगाया, अगर डे का भी लगा देते हैं हम तो भी आप यहाँ पे देख सकते हो अच्छा खासा वॉल्यूम इन अ डे मिल गया था। और जो कि यहाँ पे अगर हम बॉक्स थ्योरी यूज करते हैं हमारी, सो यहाँ पे ही, सो यहाँ पे यहाँ से पकड़ लीजिए, जो पुराना हाई था इसका कुछ दिनों पहले का, वहाँ से पकड़ लेंगे यहाँ से, तब भी इसने बहुत अच्छा खासा ब्रेकआउट यहाँ पे दिया। और ये कैंडल लगभग 20% अपसाइड मूवमेंट थी पिछले वीक में, जैसे वो पहला डे खुला उसके बाद अगर बात करेंगे ये, तो ये आप वॉलेटिलिटी चल रही है upside down side upside down side. जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, अगर किसी स्टॉक में बहुत ज़्यादा गेन हुआ है अचानक और उसमें वापस एक करेक्शन पाया जाता है, तो उसके बाद वापस यहाँ पे बाउंस बैक या फिर रिबाउंड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसका रीज़न ये होता है लोग प्रॉफिट बुक करते हैं, उसके बाद कोई एक ऐसा बंदा जिसको यार ये जो लाइन है वो समझ आती है और वो अच्छा खासा गेन कर जाता है वहाँ पे। सो आपको गेन करना है तो कर सकते हैं। यहाँ पे अपना जो इंडिकेटर है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन फेस चालू हो चुका है इसका, ये जो इंडिकेटर है हमारा उसने भी लॉन्ग पोजीशन बनाने बोला है। वॉल्यूम बहुत क्वालिटी आ रही है, अगर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा वॉल्यूम, सो ये वॉल्यूम भी कंस्टेंटली अच्छी खासी दिख रहे होंगे आपको।
ठीक है। सो मुझे यहाँ पे वॉल्यूम भी दिख रहे होगी आपको। सो ज़्यादा से ज़्यादा वॉल्यूम इस शेयर में जनरेट होते हुए नजर आ रहा है। सो आपको पता होना चाहिए कि इसमें कब ट्रेड लेना है। अभी one, uh, eleven hundred and ninety two rupees का इसका क्लोजिंग है फ्राइडे का। सो मुझे लगता है ये लगभग थर्टीन हंड्रेड क्रॉस करेगा, उससे भी ज़्यादा पकड़ लीजिए फोर्टीन हंड्रेड भी क्रॉस कर सकता है इन टू और थ्री डेज। स्टार्टिंग के टू और थ्री डेज में ही आपको ये पोजीशन बनानी है और वहाँ पे ही निकल जाना है। ज़्यादा से ज़्यादा लॉन्ग, लॉन्ग, लॉन्ग पोजीशन नहीं बनानी। दो तीन दिन में आपको अच्छा खासा गेन होगा ट्वेंटी थर्टी परसेंट, वो पकड़ के आप मार्केट के बाहर एग्जिट ले सकते हो। दोस्तों सेकंड स्टॉक है स्टैलियन इंडिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका करंट प्राइस लगभग जो <clears throat> शुक्रवार के क्लोजिंग में है वो eleven hundred and eighty eight rupees का है। अभी यहाँ पे भी अच्छा खासा वॉल्यूम आपको दिख रहा होगा, कंस्टेंटली यहाँ पे ग्रोथ करता जा रहा है स्टॉक। यहाँ पे ही ब्रेकआउट उसका मिल चुका था, लगभग देख सकते हैं, अ, one thousand and twenty four rupees से, वहाँ से बहुत अच्छा खासा गेन कर चुका है। लगभग यहाँ पे आप सम-, समझ सकते हैं लगभग one hundred and, one hundred and sixty points का गेन इजी वो कर चुका है। तो मुझे लगता है इसमें भी अच्छी खासी वॉल्यूम जैसे कि जनरेट हुई नजर आ रही है। ये जो <clears throat> इंडिकेटर है वो भी यहाँ पे नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। ईवीएम जो है, E M A exponential moving average वो भी इसके नीचे आ चुका है। सो मुझे लगता है कि यहाँ पे एक अच्छा खासा मूवमेंट बन सकता है। वॉल्यूम बहुत क्रेज से चल रहा है। अगर वन डे रिटर्न देखेंगे उसके जो लास्ट क्लोजिंग डेट था उसका वो लगभग 8.36% है, जो कि बहुत क्वालिटी है दोस्तों। इसके वॉल्यूम देखिए, जो ये कैंडलस्टिक पे वॉल्यूम बना था वो बहुत खतरनाक था। टेन परसेंट के अपर सर्किट का था उस दिन शेयर और बहुत अच्छा खासा अपर सर्किट नहीं था, बट कह सकते हैं फिर टेन परसेंट तो उसने return generate in one days दिए। वहाँ से लेकर ये कैंडलस्टिक वापस गैप अप ओपनिंग हुआ, वापस डाउन हुआ, वापस गैप अप ओपनिंग। सो मुझे लगता है कि गैप अप ओपनिंग के साथ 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 ऊपर जा रहा है। आशा करता हूँ सोमवार में भी बहुत अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग करेगा और पूरे वीक में एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस देगा। अभी इंडस्ट्री में अच्छा खासा बूम चल रहा है इनके भी, सो मुझे लगता है कि यहाँ पे हमें चांस लेना चाहिए इस स्टॉक में। सो आपका क्या देखो राय है, लगभग मेरा टारगेट इसमें अगर अभी का क्लोजिंग eleven hundred and eighty eight है तो मुझे लगता है इजी फोर्टीन हंड्रेड क्रॉस करेगा। शुक्रवार तक आते आते तो क्रॉस कर ही देगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। क्लोजिंग इसका बहुत अच्छा खासा हो रहा है और कंस्टेंटली ये जो कैंडलस्टिक है वो बहुत क्वालिटी कैंडलस्टिक है, पूरा यहाँ पे ग्रीन है और जो पिछला पिछला रेड था, पिछला रेड को पूरा भर के वो ऊपर चढ़ा है। सो मुझे लगता है कि यहाँ पे बुल्स ने यहाँ पे इस पे अच्छा खासा पकड़ जमा लिया है। और यहाँ पे देख सकते हैं वॉल्यूम में अच्छा खासा गेन हो रहा है, पीछे वॉल्यूम नहीं था इसका कुछ भी, पर इन दिनों थोड़ा सा वॉल्यूम यहाँ पे जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों थर्ड स्टॉक है सोनाकॉम्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं सोनाकॉम्स। तो यह कंपनी भी अच्छी खासी अभी अभी लिस्टेड है, ज़्यादा दिन नहीं हुए कंपनी को लिस्ट हुए, बट यहाँ पे एक जो अच्छा खासा ग्रोथ का पैटर्न ये दिख रहा है, इस पे इंडिकेटर हमारा बाय करने का लॉन्ग का पोजीशन बना बनाने को बोला है। अभी थर्ड थिंग है कि कंपनी अभी भी कंसोलिडेट नहीं है, बट जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ जब भी आप ये कंपनी में अपर ट्रेंड में, जैसे कि इसमें देख सकते हैं अपर ट्रेंड चल रहा है, अपर ट्रेंड में कोई भी कंपनी अगर रिबाउंड हो रही नीचे आ रही है और उसको सपोर्ट मिल गया, यहाँ से इसको सपोर्ट मिला हुआ है देख सकते हैं सपोर्ट मिल गया और वापस अगर ऊपर चढ़ रही है, सो यहाँ पे नॉन स्टॉप वो लगभग ऊपर चढ़ सकती है। और भी अभी इसका लगभग शेयर प्राइस चल रहा है चार सौ छत्तीस रुपये ईजी साढ़े पकड़ लीजिए साढ़े चार सौ, पाँच सौ रुपये भी क्रॉस करेगी, पाँच सौ रुपये आराम से क्रॉस करेगी। टेन ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पे अभी हमें गेन हो सकता है। क्लोजिंग के दिन में इसमें लगभग माइनस वन परसेंट के रिटर्न है, बट इन वीक आप सोच सकते हो लगभग एक पाँच दिन में, मतलब जो पाँच दिन ट्रेडिंग के थे वहाँ से लगभग आप पकड़ सकते चार सौ रुपये से चार सौ छत्तीस रुपये short term में लगभग पकड़ सकते हैं नाइन परसेंट का ग्रेन गेन हुआ हुआ है। अगर दोस्तों नाइन परसेंट देखेंगे तो दोस्तों मुझे लगता है बैंक का वन ईयर भी नाइन परसेंट नहीं देती, और अगर ये शेयर आपको दे रहा है short term में तो इसे आपको उठा लेना चाहिए। अभी दोस्तों इसमें भी अगर कैंडलस्टिक देखा जाए वो भी इतना कुछ, मतलब ये जो ग्रीन है उसको कवर अप नहीं कर पाया रेड कैंडलस्टिक। सो मुझे लगता है कि यहाँ पे ग्रीन और बुल्स अभी भी इस मार्केट में स्ट्रॉन्ग पोजीशन बना के बैठे हुए हैं। अभी सीन ये है सिर्फ हमें इसका छोटा सा ब्रेकआउट मिल जाए सो हम और भी यहाँ पे गेन कर सकते हैं ये stocks में। तो अभी देखते हैं आगे क्या क्या होता है। बट यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो लगभग बहुत अच्छा खासा क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। अभी थोड़े से कम वॉल्यूम है, यहाँ पे बुल्स ने अच्छा खासा बाइंग भी किया, देख सकते हैं पूरा ग्रीन ग्रीन है और पीछे भी पूरा ग्रीन था, बट जितना ग्रीन ये हुआ उसकी शेयर की प्राइस उतनी ज़्यादा जंप अप नहीं कर पाए जैसे कि जंप होनी चाहिए थी। जितना ज़्यादा वॉल्यूम दिख रहा है उसकी बहुत ज़्यादा बाइंग नहीं हो पाई। सो मुझे लगता है कि वो जो कमी है वो इस हफ्ते पूरी हो सकती है। तो चार सौ छत्तीस रुपये का स्टॉक है, मेरे टारगेट्स इसमें लगभग फाइव हंड्रेड रुपीज़ के हैं, जो कि ईजीली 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 अचीव हो जाएंगे नेक्स्ट वीक। अभी देखते हैं वो कैसे अचीव होते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करते हैं तो आपके यहाँ पे दिख रहा होगा आरती सर्फेकेंट्स। अगर बात करेंगे इनमें मैं क्यों रिकमेंडेशन दे रहा हूँ तो देख सकते हैं वॉल्यूम पिछले वीक से ज़्यादा हो रही है। हमारा जो इंडिकेटर है वो पहले बोल दिया बाइंग को, बट अगर कहाँ पे देखेगा वो बाइंग को तो यहाँ पे ही बोल दिया था, लगभग उसकी शेयर की प्राइस तब चल रही थी। यहाँ से अगर यहाँ पे पकड़ते सेकंड कैंडल का बॉटम फिर भी eight hundred and fifty six rupees पे, और अभी कंपनी का शेयर का प्राइस चल रहा है fourteen hundred and eighty six rupees near double ये stocks हो चुका है जब से अपने इंडिकेटर ने वहाँ पे इंडिकेट कर दिया है। बट स्टिल अगर यहाँ पे बात करेंगे तो अभी कोई ब्रेकआउट जोन में एक स्टॉक बहुत ज़्यादा दिख नहीं रहा है। यहाँ पे पूरे बॉक्स के साथ ही अभी तो मतलब है, यहाँ पे कोई बहुत बड़ा ब्रेकआउट दिया नहीं। बट अगर टॉप के बारे में बात करेंगे जो कि हाई लगा था इसका, उसके बारे में अभी तक तो कोई बहुत बड़ा ब्रेकआउट दिया नहीं है, अभी भी बीच में है, पर जो वॉल्यूम और न्यूज़ है इसमें वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। सो मुझे लगता है कि यहाँ पे अच्छे खासे ब्रेकआउट्स मिलेंगे। पिछले अगर बात करेंगे फाइव अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को, सो इसने लगभग बहुत अच्छा खासा गेन करते हुए वन वीक में आ, वीक चा, वीक पैंच चैनल है, वन वीक में fifty six point nine four percent के रिटर्न दिए, जो कि बहुत एक्सेलेंट है भाई। फिर वो एक वीक में कौन देता है भाई फिफ्टी सिक्स। अगर एक वीक में फिफ्टी सिक्स के बारे में बात करते हैं तो टेन परसेंट डेली यहाँ पे जनरेट होते हुए नजर आ रहे हैं। सो मुझे लगता है कि और भी यहाँ पे हमें चांसेस मिलेंगे ये अगले वीक के लिए बाइंग करने के लिए। सो लगभग मेरे टारगेट्स इसमें इजी अभी चल रहा है share price fourteen hundred and eighty six, so इसका लगभग टॉप बना है वो, अ, सेवनटीन हंड्रेड एंड फोर्टी टू का है। सो मुझे लगता है ईजी ये कंपनी एटीन हंड्रेड क्रॉस कर जाएगी in just one week. So लग-, लगभग वहाँ पे भी ट्वेंटी फाइव परसेंट नियर आपको वहाँ पे भी रिटर्न जनरेट होते हुए नजर आ सकते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक आप यहाँ पे देख सकते हैं एच जी इंफ्रा इंजन। अगर बात करेंगे ये स्टॉक क्यों रिकमेंडेड किया, सो आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेंड तो चल ही रहा है स्टॉक में, अच्छा खासा ब्रेकआउट पीछे ही दे दिया था, तभी मैं रिकमेंडेशन करने वाला था और बोला वीक में भी अच्छा खासा बूम करेगा, सो उसके लिए रुक गया था मैं। तो मुझे लगता है कि ज़्यादा दिन तो इसमें हुए नहीं है, बट स्टिल अगर बात करेंगे यहाँ से भी यहाँ पर हम कैंडल लगाते हैं, जो हमारा <clears throat> ब्रेकआउट जोन है वो देख सकते हैं यहाँ पे टूट चुका था लगभग 512 रुपीज़ पे। अभी शेयर प्राइस चल रहा है 527 रुपीज़, यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं 527 रुपीज़ का अभी शेयर प्राइस चल रहा है। तो मुझे लगता है कि और अगर हम इसमें थोड़ा इन्वेस्ट करते हैं तो लगभग ईजी कंपनी 650 भी क्रॉस क्रॉस कर सकती है नेक्स्ट वीक। बट अभी देखते हैं वो कितना क्रॉस करेगी। ये कंपनी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में थी, बहुत दिनों पहले मतलब अच्छा खासा गेन कर रही थी। अगर हम इनका मंथली चार्ट लगाते हैं तो आपको दिखा देता हूँ, कंपनी ने बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा क्वालिटी यहाँ पर रिटर्न जनरेट करके दिया अपने इन्वेस्टर्स को। So as you can see here, यहाँ पे भी देखेंगे सो लगभग कंपनी ने बहुत कम समय में आप आपको एक बहुत अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करके दिया होगा अगर आप इस कंपनी में है इन्वेस्टेड। तो यहाँ पे बोल रहे हैं तो इसका मंथली चार्ट पे दिख रहा है, अभी देखते हैं कितना ऊपर जाता है। जो यहाँ पे पोजीशन दिख रहे हैं देख सकते हैं बहुत ज़्यादा volume in three last three months में दिखाई दिया है। लगभग वन मंथ जो यहाँ पे अगर पिछला मंथ के बारे में बात करेंगे तो थर्टी परसेंट रिटर्न है, उसके पिछले और पिछले महीने में forty two percent overall return तीन महीने में लगभग नियर इसने सेवेंटी फिफ्टी सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा गेन है, सेवेंटी फाइव परसेंट पकड़ लीजिए, seventy five percent in just three months gain किया इसने और बहुत अच्छा खासा क्वालिटी यहाँ पे गेन होता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करेंगे शेयर की प्राइस कहाँ से, two two hundred and seventy nine rupees की शेयर की प्राइस से five hundred and twenty eight rupees का शेयर प्राइस यहाँ पे गेन किया हुआ है। बहुत कम समय में बहुत अच्छा खासा गेन यहाँ पे नजर होता हुआ है। और जैसे कि ब्रेकआउट हमें पीछे ही बहुत बार मिल चुके थे, यहाँ पे मंथली ब्रेकआउट है वैसे भी, और शॉर्टली ब्रेकआउट, मंथली ब्रेकआउट में क्या होता है आपको बहुत दूर का विजन दिख जाता है। अगर लॉन्ग टर्म में शेयर को लेंगे तो बात अलग है, पहले इसके फंडामेंटल देखने पड़ेंगे, बट अगर सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल्स को देखने लेने तो आपको short term में ही खेलना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म कभी भी आप टेक्निकल्स को देख के नहीं खेल सकते हैं। बट स्टिल यहाँ पे देखा जाए तो लगभग तीन सौ बारह रुपये पे ही यहाँ पे ब्रेकआउट मिल चुका था, बहुत अच्छा खासा। और अगर तीन सौ बारह रुपये पे आप, आप खरीदते फिर भी आपको लगभग अच्छा खासा गेन होता टू हंड्रेड पॉइंट्स का। सो मुझे लगता है कि वो भी फिफ्टी परसेंट हो जाता है। सो मुझे लगता है यहाँ पे आपको इन्वेस्ट कर लेना चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए भी आप कर सकते हैं, पहले फंडामेंटल ज़रूर पढ़ लेना कंपनी के। देखो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है तभी कंपनी five hundred and twenty eight rupees पे पहुंची है सिर्फ तीन महीनों में, ठीक है। विदाउट फंडामेंटल कंपनी भाग नहीं पाती है दोस्तों। सो आपको कुछ और पूछना है तो मुझे डिस्क्रिप्शन में पूछ लेना। नेक्स्ट स्टॉक में बताता हूँ दोस्तों, लास्ट स्टॉक है I I F L wealth management limited. अगर बात करेंगे स्टॉक की तो बहुत ज़्यादा रिस्की है। अभी इसका रीज़न ये है कि कंपनी की जो लास्ट कैंडल स्टिक है जो कि फोर आवर्स की है वो बहुत ज़्यादा रिस्की बन चुकी है। लास्ट में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम इस पर जनरेट भले ही हुआ, बट इसको अच्छा खासा गेन भी मिला एक दिन में। लगभग पहले जो फोर, फोर आवर्स में सिक्स परसेंट गेन किया, उसके लास्ट में लगभग पॉइंट जीरो फोर वन फोर परसेंट का यहाँ पे गेन हुआ। अभी दोस्तों एक सीन ऐसा है यहाँ पे कंपनी का बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर थी लास्ट में, जो चार घंटे थे लास्ट में, उसमें क्या हुआ, बहुत ज़्यादा इसको अपसाइड भी लिए लेके गया, बट जो बियर है, जो बियर वाले लोग हैं, जो बियर गैंग से आते हैं, उन्होंने इसकी प्राइस स्टेबल नहीं रखी और इसको वापस नीचे खींच के लाया। अगर हम यहाँ पे भी देखेंगे तो कंपनी का आप देख सकते हैं पिछला बहुत ज़्यादा बड़ा कैंडल था, लगभग एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ कैंडल्स का, आठ कैंडल्स को इजी वन कैंडल के साथ रिकवर किया गया। मतलब यहाँ पे पुल ने बहुत ज़्यादा ताकत लगाई ऊपर खींचने की, बहुत ज़्यादा यहाँ पे बाइंग हुई, गुड न्यूज़ आई होंगी या फिर कुछ ना कुछ रिजल्ट्स भी इसके अभी चालू है, वो रिजल्ट्स आ चुके होंगे। सो मुझे लगता है यहाँ पे बहुत ज़्यादा वॉल्यूम जनरेट हुआ। उसके बाद यहाँ पे बुक भी हुआ उतना प्रॉफिट ही। सो मुझे लगता है कि डिलीवरी क्वान्टिटी भी अच्छी उठाई गई थी इसमें, मैंने शुक्रवार के ट्रेड में देखा था। सो मुझे लगता है कि ये शेयर भी आराम से आपको सिक्स सिक्सटीन हंड्रेड क्रॉस करते हुए नजर आएगा। सो ये सिक्स stocks थे इस वीक के लिए। और stocks जानने तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार चेकआउट कर लेना दोस्तों। आज के लिए इतना इतना ही, तब तक के लिए पीस आउट।